चीन से निकला Coronavirus धीरे धीरे कर पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले रहा है। इस Coronavirus ने भारत में भी दस्तक दे दी है। अब तक दो दर्जन से भी ज़्यादा ऐसे मामले आ चुके हैं जब भारत में ही जो लोग हैं इसकी चपेट में आ चुके हैं। आखिरकार किस तरह से इस Coronavirus से लड़ा जा सकता है? क्या वाकई में ये एक Biological weapon था जो कि मिसफायर हुआ? इस सब पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ खुद भारत के जाने माने वैज्ञानिक हैं जो कि देश के सबसे बड़े रक्षा संस्थान DRDO में अपनी सेवाएं दे चुके हैं और इस वक्त भी अमेठी लाइफ साइंसेज के प्रेसिडेंट हैं, डॉक्टर W Selvamurthy हैं, उनसे बातचीत करेंगे। डॉक्टर सेल्वामूर्ति, सबसे पहले तो क्या इस Coronavirus से जो लगातार फैल रहा है, भारत में भी इसने दस्तक दे दी है, क्या इससे लड़ा जा सकता है? क्या कोई ऐसी तकनीक है बनी है अब तक कि इससे हम लोग फाइट कर सकते हैं, बच सकते हैं?
ये Coronavirus है, ये इस ये परिवार का बिलोंग करता है Coronavirus. इसका शेप है क्राउन जैसा है, इसलिए इसको Coronavirus बोलते हैं। पहले सार्स आए थे, उसके बाद MERS आए थे, मिडिल ईस्ट दी वायरस। सो ऐसे वायरसेस एक फैमिली में बिलोंग करता है Coronavirus. अभी इस Coronavirus COVID-19 ये भी Coronavirus है, क्योंकि उसका शेप कोरोना का शेप में है। ये हमारा देश में अभी इतना प्रॉब्लम अभी तक नहीं दिखाया दिया है। अभी तक तीस से कम केसेस अभी तक रिपोर्ट हुआ है, कंफर्म हुआ ट्वेंटी नाइन केसेस। मगर हम प्रिकॉशन लेना चाहिए, क्योंकि इस इस डिजीज़ को अभी एंटीवायरल्स हमारे पास नहीं है और पूरा दुनिया में antiviral coronavirus C O V D nineteen के लिए नहीं है। फिर दूसरा है इसको स्प्रेडिंग बाय बॉडी फ्लूइड्स, जब वो स्नीज़ करते हैं या काफ करते हैं या स्पिट करते हैं, उसमें वो बॉडी फ्लूइड में वायरस आ जाता है और उसका contact depending on the environment, कोई सरफेस में कौन सा सरफेस में वो लगा हुआ है, वो लग, उसमें रहेगा at least for sometimes two days. So इसीलिए कोई भी कांटेक्ट में आएगा उस body fluid with coronavirus, उसको इन्फेक्ट कर लेते हैं। सो, इसलिए जब वो लोग स्नीज़ करते हैं, एक टॉवल को या करचीफ को रखना चाहिए या पेपर को, मास्क को रखना चाहिए। और हमारे पास अच्छा ताकत वाला डाइट लेना चाहिए, इम्यूनोमॉडुलेटर, इम्यून सिस्टम को बढ़ावा देना क्या देने के लिए, लाइक हल्दी, स्पाइसेस और सूप, ऐसे गर्म वाला चीज़ और शरीर को इम्यूनोमॉडुलेटर को, इम्यून सिस्टम को बूस्ट करेगा, ऐसे अच्छा डाइट लेना चाहिए। स्ट्रेस नहीं लेना चाहिए। और कोई भी क्राउड है लाइक मीटिंग्स, गैदरिंग्स, उसमें कम एक्सपोज होना चाहिए क्योंकि वहीं से आ सकता है।
सो ये prevention is the only technology available today. हम इसको डिजीज़ को प्रिवेंट करना है क्योंकि अभी वैक्सीन तैयार हो रहा है और वैक्सीन आने के लिए टाइम लगेगा। Similarly antiviral specific to corona virus C O V D nineteen वो भी अभी तैयार कर रहे हैं, लोग प्रिपेयर कर रहे हैं, मगर अभी तक वो टेक्नोलॉजी नहीं है। इसलिए only prevention is the cure. And अभी हमारा टेम्परेचर बढ़ेगा समर में, अभी समर आने वाला है, टेम्परेचर 26-27 डिग्री से ऊपर जाएगा एवरेज टेम्परेचर। एंड then ये वायरस उसका सर्वाइवल बहुत कम है, हायर टेम्परेचर में ये सर्वाइवल नहीं हो सकता है वायरस,
यानी कि 27 डिग्री टेम्परेचर से ऊपर ये अपने आप खुद ब खुद खत्म हो जाता है।
या इसका लाइफ ख़त्म हो जाता है। इसलिए हम अभी समर आ जाएगा फिर ये रेट ऑफ इंसिडेंस भी कम हो जाएगा, स्प्रेड कम हो जाएगा। इसलिए हम इस, इस स्टेज में प्रिवेंशन को, स्प्रेड को, क्योंकि ये हाईली कंटेजियस है, ये पर्टिकुलर Coronavirus है, हाईली कंटेजियस मतलब स्प्रेड ईजिली स्प्रेड कर सकते हैं, मगर विरुलेंस, विरुलेंस मतलब कितना सर्वाइवल रेट है, मॉर्टेलिटी ये कम है, क्यों two to three percent is the, the mortality rate, death rate. So इसलिए डरने के लिए कोई बात नहीं है, मगर कूल माइंड, पैनिक नहीं होना चाहिए, मगर हम प्रिवेंशन लेना चाहिए।
आप डॉक्टर Selvamurthy, क्योंकि खुद आप DRDO के साइंटिस्ट रह चुके हैं, आपने खुद आर्म्ड फोर्सेस के लिए जो न्यूक्लियर, बायोलॉजिकल, केमिकल वेपन्स हैं उनसे कैसे लड़ाई लड़ सकते हैं, हमारी सेनाएँ लड़ सकती हैं, उस पर आपने काम किया और मदद भी की आपने। क्या वाकई में, क्योंकि इस तरह की जो कंफर्म रिपोर्ट नहीं है लेकिन ऐसी लगातार रिपोर्ट्स आ रही हैं कि ये जो Coronavirus है ये हो सकता है कोई Biological weapon हो सकता है जो लैब में मिसहैप या कोई मिसफायर हो गया हो, क्या ऐसी संभावना भी हो सकती है इसकी?
जी, ये वायरस है जूनोटिक वायरस बोलते हैं। जूनोटिक मतलब एनिमल से ह्यूमन को इन्फेक्ट करता है। कोई भी एनिमल मीट लेते हैं, फिश लेते हैं, स्नेक लेते हैं, डॉग का मीट लेते हैं, ऐसे एनिमल्स में ये Coronavirus है। वो जब लोग ज़्यादा लेते हैं या प्रॉपर नहीं हैंडल करते हैं, एनिमल टू ह्यूमन इन्फेक्शन, इसको जूनोटिक डिजीज़ बोलते हैं। ये भी जूनोटिक वायरस है। सो ये वायरस शायद एनिमल से ह्यूमन को इन्फेक्ट किया है, एक पॉसिबिलिटी है। दूसरा है ये म्यूटेशन भी हो सकता है, क्योंकि सेल्फ म्यूटेशन, स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन बोलते हैं, वो भी हो सकता है। तीसरा है कोई भी एक्सपेरिमेंट Coronavirus के ऊपर कर रहे हैं, कोई भी एक पर्पस के लिए, एक डेवलपमेंट ऑफ वैक्सीन हो या बायोवारफेयर एजेंट हो, वो B S L four facility में करते हैं, बायो सेफ्टी लेवल फोर, एक highly protected layers of protection है, सो that कोई भी ऑर्गेनिज्म लेबोरेटरी से बाहर नहीं आ सकते हैं। इसको बायो सेफ्टी लेवल फोर लैब में ऐसे एक्सपेरिमेंट्स करते हैं। सो इस एक्सपेरिमेंट करने में कोई भी इन्वेस्टिगेटर इन्फेक्ट हो गया, वो बाहर आके दूसरों को स्प्रेड कर सकते हैं, एक एक पॉसिबिलिटी है।
और ये बीएसएल लैब से ऑर्गेनिज्म बाहर आने का उम्मीद बहुत कम है, मगर जब इन्फेक्शन लेबोरेटरी इन्वेस्टिगेटर साइंटिस्ट कोई भी Coronavirus में काम कर रहे हैं, वो इन्फेक्ट हो गया तो फिर दूसरों को इन्फेक्ट कर सकते हैं। सो ये पॉसिबिलिटी है, मगर इस केस में कहाँ से आया है, बायोवारफेयर एजेंट है या जूनोटिक डिजीज़ से आए हैं, अभी तक एविडेंस नहीं है, मगर ये तीनों पॉसिबिलिटी एग्जिस्ट है। मैं भी ये नहीं रूल आउट करूँगा, ये बायोवारफेयर एक्सपेरिमेंट से बाहर आ गया हो, हो सकता है।
डॉक्टर Selvamurthy, इसी से एक सवाल और निकल के आता है कि अगर कभी निकट भविष्य में आ, हमारे देश के ऊपर अगर इस तरह से कोई biological weapon का अटैक होता है, तब फिर उससे कैसे बचेंगे हमारा देश और हमारे जो सेनाएँ हैं, सैनिक हैं, वो किस तरह से काम करेंगे? हमारे जो एनबीसी जो न्यूक्लियर बायोलॉजिकल केमिकल और रेडियोलॉजिकल जो सिस्टम होता है वो कैसे काम करेगा? क्या उस पर भी हम लोग देश में काम हो सके? क्योंकि आपने खुद इस पर इतना काम किया है, आपने किताब भी लिखी है बैटल सीन इन 2020।
एक्चुअली हमारा DRDO काफ़ी बहुत महत्वपूर्ण कंट्रीब्यूशन इस फील्ड में किया है, सीबीआर एंड डिफेंस। इसमें हमने डायग्नोस्टिक, फील्ड डायग्नोस्टिक किट्स जल्दी फटाफट फील्ड में जाके डायग्नोस करने के लिए, पेशेंट को लई हॉस्पिटल में या क्लिनिकल सेंटर में लेके आने के लिए ज़रूरत नहीं है, एक फील्ड डायग्नोस्टिक किट्स तैयार किए हैं। दूसरा है सर्वेलेंस, सर्वेलेंस मैकेनिज्म। क्या डिजीज़ है हमारा देश में? We are the world largest biological wealth holder today. पूरा दुनिया में हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा बायोलॉजिकल वेल्थ है। ह्यूमन रिसोर्स आप देखेंगे तो 1.3 billion people, 50% below the age of 25, so most productive. So human resource हमारे पास है, 1.3 बिलियन पीपल है। और दूसरा है एनिमल, 1 बिलियन एनिमल्स है हमारे साथ, काउज हो, शीप्स हो, गोट्स हो, ऐसे एनिमल्स भी है 1 बिलियन। तीसरा है प्लांट क्रॉप। हमारा GDP fifty fifteen percent comes from agriculture sector and plant sector. So plant wealth भी है, बायोडाइवर्सिटी नॉर्थ ईस्ट में और वेस्टर्न घाट में बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी है, पूरा दुनिया में ऐसे नहीं, हॉटस्पॉट बोलते हैं। सो इसलिए हमारे पास प्लांट वेल्थ है, एनिमल वेल्थ है, ह्यूमन वेल्थ है, यही है बायोलॉजिकल वेल्थ। सो इसको हम प्रोटेक्ट करना है। इसलिए DRDO में वो सीबीआर एंड डिफेंस बहुत महत्वपूर्ण रिसर्च था। हमने तीनों जगह पे हमने ब्लूप्रिंट दिया है देश के लिए और टेक्नोलॉजी भी डेवलप किया है CBR and defence particularly soldiers के लिए, उसको डायग्नोसिस के लिए, फिर ट्रीटमेंट के लिए क्या क्या कंट्रोल, कैसे कंट्रोल करेंगे, how to minimise the spread, control करने के लिए तरीका। फिर उसके बाद हम self protection, individual protective ensemble, CBR and ensemble तैयार किए हैं। उसके बाद डीकंटामिनेशन, कैसे एनवायरनमेंट को डीकंटामिनेट कर सकते हैं, दूसरे लोग नहीं अफेक्ट हो, अफेक्ट हो जाएँगे। फिर medical management, so we have diagnostics, personal protection, collective protection. का ज़्यादा से ज़्यादा लोग, 50 सोल्जर्स अंडरग्राउंड दी शेल्टर में होके N B S N B C shelter के अंदर जाके वो रख सकते हैं चार पाँच दिन के लिए, जब एनवायरनमेंट क्लीन हो जाएगा। कलेक्टिव प्रोटेक्शन, डीकंटामिनेशन, क्लीन करने के लिए, मेडिकल मैनेजमेंट, इस ये पूरा टेक्नोलॉजीज हमने सर्विसेज को दिया है। अभी सर्विसेज के पास technologies at least we might have delivered a very large number in crores. It may be about 5000 crores worth of C B R N already inducted है। और हमारा देश के लिए अभी ये वेकअप कॉल है, बायो वारफेयर प्रोटेक्शन के लिए, डिफेंस, बायो थ्रेट मिटिगेशन, उसके लिए हम पूरा प्लान बनाना है। हमने DRDO ऑलरेडी एक प्लान बना के काम शुरू कर दिया इस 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 इस, इस दिशा में। उसमें हम सर्वेलेंस रखना चाहिए, क्योंकि natural outbreak, normally chikungunya, dengue, influenza एक सीजनल वेरिएशन शो करता है and sometimes there is a natural outbreak. But कोई भी हम एक सिस्टम होना चाहिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से, कोई भी इंसिडेंस फटाफट ज़्यादा हो रहा है, स्पाइक हो रहा है, immediately we should now look at why it is happening. So this is, is it man-made, spontaneously mutated or genetically engineered or has come from across the border, विदेश से आए हैं, ये पूरा देख सकते हैं। फिर हम इसको प्रोफाइल करना है। कोई कोई हमारे पास भी ऑर्गेनिजम्स है, पैथोजेंस हमारा एनवायरनमेंट में है, उसको प्रोफाइल करना है। कोई भी बायोथ्रेट में यूज़ कर सकते हैं, उसको प्रोफाइल करना है। हमारा नेटिव ऑर्गेनिज्म कौन सा है वो लाइब्रेरी में रखना चाहिए। फिर इसको रेफ़र करना है, इस प्रोफाइल, जीनोमिक प्रोफाइल, कोई भी ऑर्गेनिज्म अभी सा अभी coronavirus है, इसको मैच करना है, कहाँ से आया है, कैसे म्यूटेट हुआ है, is it come from another country, क्योंकि उसको मैच कर सकते हैं। So genomic profile of the potential biothreat agents for plant, animal, human हम आइडेंटिफाई करना चाहिए। We have already done biothreat identification, potential biothreat. उसके बाद हम सर्वेलेंस सिस्टम रखना चाहिए। हम even we told biology biological radars, like radars will indicate the foreign aircrafts or bodies coming into the our territory.
ये ऐसी तकनीक है जिससे पता लगा सकते
Develop it's it's known as multiple array system. वो आप रख लीजिएगा array of the antigens, antibodies. So जब एंटीजन कांटेक्ट होगा उस रडार सिस्टम में, रिएक्शन होगा, एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन, सो उसको सिग्नल आ आएगा, इलेक्ट्रिकल सिग्नल। फिर हम हमें पता चलेगा इस ऑर्गेनिज्म इस एनवायरनमेंट में आ गया। ऐसे ये बायोलॉजिकल रडार्स बोलते हैं। ऐसा नया नया टेक्नोलॉजीज हम कैसे कंटेन करना है, हाउ कैसे quick reaction time, trained man power चाहिए, इसको कैसे कंटेन करना है, कैसे इसको डिस्ट्रॉय करना है, क्योंकि कुछ ऐसे प्लांट्स अफेक्ट हो गया, एनिमल्स अफेक्ट हो गया, ह्यूमन अफेक्ट, कैसे इसको डील करना है so that spread can be contained. So उसको भी हम तरीका बताया है।
तो क्या यही वजह थी कि जब चीन से जब भारतीयों को लाया गया, वुहान से लाया गया, तो उनको भारतीय सेना की ही क्वारंटाइन सेंटर में रखा गया था आइसोलेशन में, क्योंकि उनके पास इस तरह की तकनीक है।
है, बिल्कुल। सो हमारे पास भी एक कंटेनमेंट फैसिलिटी आइसोलेशन वार्ड्स है, क्योंकि ये तो विरुलेंट दी कंटेजियस है, इसलिए आइसोलेशन वार्ड्स ज़्यादा होना चाहिए। B S L four facilities भी ज़्यादा होना चाहिए हमारा देश में। सिर्फ तीन या चार फैसिलिटी अभी भी अभी भी हैं। अभी गवर्नमेंट सैंक्शन किया किया है नया B S L four facility, क्योंकि कोई भी वैक्सीन तैयार करना है, एंटीडोट तैयार करना है या एंटीवायरल प्रिपेयर करना है, हमें ऑर्गेनिज्म चाहिए, वो ऑर्गेनिज्म वो B S L four facility में रखना चाहिए। इसलिए अभी national institute of virology I C M R institute है, वो बी एस एल फोर है। एक ही ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो B S L four facility. हमारे देश इतना बड़ा है और इस तरह फैसिलिटी होना चाहिए। Government special focus biological protection के लिए ज़रूर देना चाहिए।
धन्यवाद सर। तो ये हमारे साथ खुद DRDO के पूर्व साइंटिस्ट डॉक्टर W Selvamurthy हैं, जो बता रहे हैं कि क्या-क्या संभावनाएं हो सकती हैं और किस तरह से जो Coronavirus है जो लगातार दुनिया भर में फैल रहा है, किस तरह से कम हो सकता है, जब गर्मी आएगी टेम्परेचर बढ़ सकता है। लेकिन साथ ही उनका कहना है कि वेकअप कॉल भी है देश के लिए कि इस तरह के बायोलॉजिकल थ्रेट से किस तरह से हमारे देश को निपटना होगा।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।